श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, शास्त्रों में चैत्र का महीना बेहद खास माना जाता है। इस माह में कई बड़े और प्रमुख व्रत त्योहार आते हैं। इस माह की अमावस्या पितरों को प्रसन्न करने के लिए खास मानी जाती है। अमावस्या के बाद प्रतिपदा तिथि से चैत्र नवरात्रों का आरंभ होता है। पंचांग की माने तो इस बार पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस से खरमास लगने जा रहा है। शास्त्रों के अनुसार खरमास में कोई भी मांगलिक या शुभ कार्य करना वर्जित होता है। तो आइए जानते हैं इस साल खरमास कब से कब तक रहेगा, अमावस्या तिथि कब पड़ेगी, चैत्र नवरात्रि कब से शुरू है, दुर्गाष्टमी व रामनवमी कब होगी और कलश या घट स्थापना शुभ मुहूर्त क्या होगा। ज्योतिष की माने तो सूर्य हर महीने राशि परिवर्तन करते हैं। इस तरह बारह महीने में बारह राशियों में सूर्य का गोचर होता है। पंचांग के अनुसार मार्च से अप्रैल महीने के बीच यानी कि पंद्रह मार्च से चौदह अप्रैल तक एक बार फिर खरमास लगेगा। पंद्रह मार्च को जब सूर्य कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में प्रवेश करेंगे तो खरमास लग जाएगा, जिस कारण खरमास के महीने में एक बार फिर शादी विवाह के कार्यों पर रोक लग जाएगी। साल दो हज़ार तेईस में चैत्र मास की अमावस्या इक्कीस मार्च मंगलवार को होगी। चैत्र कृष्ण अमावस्या प्रारंभ होगी इक्कीस मार्च प्रातःकाल एक बजकर सैतालीस मिनट पर। चैत्र कृष्ण अमावस्या समाप्त होगी इक्कीस मार्च रात्रि के दस बजकर बावन मिनट पर। उदयातिथि के अनुसार चैत्र अमावस्या इक्कीस मार्च को मनाई जाएगी। साल दो हज़ार तेईस में बाईस मार्च से हिंदू नव संवत्सर की शुरुआत के साथ ही चैत्र नवरात्रों का आरंभ भी हो जाएगा। चैत्र नवरात्रि बाईस मार्च बुधवार से शुरू होकर तीस मार्च तक चलेगी। प्रतिपदा तिथि आरंभ होगी इक्कीस मार्च रात्रि के दस बजकर बावन मिनट पर। प्रतिपदा तिथि समाप्त होगी बाईस मार्च रात्रि के आठ बजकर बीस मिनट पर। कलश स्थापना शुभ मुहूर्त होगा बाईस मार्च प्रातःकाल छह बजकर इक्कीस मिनट से प्रातःकाल सात बजकर तिरालीस मिनट तक। अष्टमी तिथि शुरू होगी उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस। रामनवमी होगी तीस मार्च को। नवरात्रि व्रत का पारण व दसवीं तिथि होगी इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को। तो दर्शकों, वीडियो पसंद आने पर मेरे चैनल Indian education को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को जितना ज़्यादा हो लाइक और शेयर कर लें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।